हेलो दोस्तो आज हमारे पास बैसन प्रो बैक आई है इसका जो ऐसा सौकर खराब है जैसे कि आप देखने लिकेज कर रहा है इसका एलसील भी खराब है और उपर की तरफ से भी लिकेज कर रहा है दोस्तो वीडियो को पुरा ध्यान से देखिएगा आज हम इसको कैसे ठीक करे यह बख़ए लेया है और चलिए आपको दिखाते हैं आपको जैसे कि आप देख रहे हैं खोल लिए और सत्यसटेन का सीफिर स्पाइशी हम खोल लेंगे इसको और बाहर की जिरफ निकाल लेंगे हम और उसके वाद इसका जो सपोडर बेट था इसको भी निकाल लिए है और इस्पिरिंग भी जुए हम बाहर निकालेगे ईसे इसे आई और जो है इसको बाहर निकाल लिये हैं ja आई हैं उसके बाद जास्ते मेन्सकी स्ब्स हो टों उतक है एक ऐसे इसको अइस है नमर क्टिव इंकिया वह इसको ते लिए तार सब्सक्तियाओक्ड्गाए के बोल्ड को भी हम बाहर निकाल लेंगे हम हुए हुए उसको फोल करने का लेंगे हम वाँ के इसको आशको पने मद्ते इसको बेंसे बाहर निकाल लेंगे आशके वाँ कि पर रखे। बैङ्ङां को ते देख हों किया एक बाहर निकाली आशकर पर बाहर क्लें ऑसել लिए एक वार्सल होगी उसको लगा देना है ऐसे और इसके बाद वैसे इसका नया सौकर एलसिल है मेरे पास इसको मैं इसे लगा दे रहे हैं और एक पुराना होगा उसको ऐसे उपर से रख देंगे फ़रा हथोरी के चोड़ से इसको हम बराबर इसको हम लगा देंगे ठीक है और र집ड़ाना वाला था इसको हम निकाल दिया है देख रहे हैं दोस्तो मेरा सौकर एलसिल जो एसी फिच हो चुका है और इसके ऊपर एक लौक होगा को हम लगा देंगे दोस्तो एक दो Хार को जो पैप होता है इस पे कहीं कट उठ का निसान नहीं होना चाहिए यदि कटा उठा होगा या कहीं एसक्रेच होगी आपका सोकर जो है जो काम बराबर नहीं करेगी जहाद दुन चल पाएगी चिर्टी केज कर जाएगा ठीक है इस इसको दियान रखे आप और इसको में से सोक करें पर पैप आप ऐसे हम लगा देना आ है और शैसे प्याइब कर लेंगे ऑर का युद्ध करके consultation और उसे हम टैट कर लेंगे उतल्ग को आजा हुआ है कि अब दोस्तों सबसे पहले इसे में एक स्क्रीम ऐसे लगाएंगे असे कि देख रहे है अप स्क्रीम लगा दिये हैं इसके बाद इसका एक वारसल होगा वारसल भी आजाद देंगे और इसका एक सब्टल्टर पाइफ क इसके बाद इसके बाद नया सोकर ओयल डालेंगे 165 ml का है इसको फूल करके और नया ओयल डाल देंगे जोस्तो पुराना ओयल नहीं डाले उसकी आपका सोकर बराबर काम नहीं करेगा इसलिए सोकर ओयल नया ही डाले तोगर दोस्तो और उसके बाद से 27 नेजमर का जो नट उसको उमने से लगा लेंगे उसको जोस्तोफेटाशन होने निटकर बीड़ार का बोल्ट्ध करने दिरेंगे ताकि उसद्रजके टाइट नट बाइठ नचे नहीं इसके बाद इसको पर लेट लेना इसके बाद इसके बाद इसके बाद इसको ढ़िए जाएंगे चेंटर में कि दोस्तों ऐसे उपर की जरब देगा है और इसके बाद 12 नमर का बूल्ट हुआ है इसको हम ऐसे टैट कर लेंगे इसके बाद दोस्तों निशे का जो 12 नमर का बूल्ट है इसको भी हमको टैट कर लेना है तो आठ के अंदर जो है दोस्तों दोस्तों दिखाएंगे आपको शॉकर किस तरह से पाइंड करता है यह दोस्तों दिखाएंगे आपको दोस्तों इस तरह से काम करेंगे आपको दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको कमेंटर के जरूर बताने और वीडियो को लाइक कर देना चैनल को नहीं वाद चैनल को सब्सक्राइब कर देना हुआ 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 नहीं और अटी किस देके दोस्तों और है क्वेस और आपको